नमस्कार दोस्तों इश्वट सदेव आप का बना करें मैं संजे आप सभी का स्वागत करता हूं मारे यूटीब चैनल आइश्टो संजेपर दोस्तों आज में एक बाद फीट से उपस्तित हूं आप सभी के बीच में आपके सपनों की समस्याओं का हल ने करकें तो आज हम जो विशे लिकर के आए हैं आज हम जिस विशे पर आप से चार्चा करने वाले हैं सपने में कुवा देख रहा हूं जहां जिसे हम इंग्लिस में करते हैं तो क्या होगा कि यदि कोई जाता अगर सपने में कुवे को देखता हैं तो इसका शुरू पफल होगा या अशुर्फल होगा इसके क्या सपनों होंगे आज हम इसी विश्रे पर आप से चर्चा करेंगे तो दोस्तों सबस्पल में आपको बताना चाहूंगा कि जो भी सपने हम एक से अधिक बाद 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 देखते हैं तो उस सपने का कुछ नो कुछ कुछ नो कुछ अर्थ होता है जयरी हम में कहना कुछ ना चाहिए तूष Кणिक समुगे लेकर बात करते हैं तो सपने में कुआ देखना या तो फिर आगार कहें हूंद करते हैं बताता है कि हमारे अंदर बहुत सा अभी भावना हैं बहुत सारे लालाओं को खुल करें आप व्यक्त करना चाहिए उसको लोगों के सामने लाना चाहिए अब वहीं बात करते हैं आपकी चीजर को अपकी इच्छाओं को व्यक्त करता है यादि आप देखते हैं कि सपने में पहुछ सारा एक से अधिक खकुएं आप एक साप में देखते हैं तो यह जो सपना होता है बताता है कि आपको निखट भविश्च में अच्छे फल और अच्छे शुब समचार की प्राप्ती हो सकती है यदि आप सपने में देखते हैं कि कुवा है बहुत ही साप पानी से बहा हुगा तो यह एक बहुत ही positive होता है, यह सपना indicate करता है कि निकड़ भविष में आपको धन की प्राप्ति होगी, जिसे आपको काफी आर्थिक सहायता मिल सकती है, यदि आप सपने में देखते हैं कि सूखा वह हुआ है, यह सपना अच्छा नहीं होता है, यह सपना अशुप माना गया ह यह सपना बताता है कि आपको निकड़ भविष में कुछ problems हो सकती हैं, जिससे आपको बचकर रहने की जरूत है, यदि आप देखते हैं कि आपने सपने कुछ भेग दिया है, या तो गिर गया है, तो आप खुद गिर जाते हैं, तो यह सपना जो होता है, यह दुखों की आ मिलते हैं, एक नए सपने की सीदिच में तब तक के लिए जय मातारी दोस्तों!